दो पल के लिए मिलना और प्यार हो जाना। क्या है ये दो पल का प्यार? क्या हो सकता है किसी को दो पल में किसी से प्यार? नहीं जानते। चलिए हम बताते हैं आपको। फिर आप खुद ही अंदाज लगा लीजिएगा कि किसी को दो पल के मुलाकात में प्यार होता है या नहीं। ये प्रेम कहानी बिहार में बसी एक छोटा सा गांव महरैल की है। जितनी प्यारी ये गांव है, उतनी ही प्यारे यहाँ के रहने वाले लोग हैं। यहाँ के लोग अपने ज़रूरत की सामान लाने गांव से थोड़ा दूर बसी एक बाजार जाते हैं। एक दिन महरैल गांव के एक लड़का जिसका नाम अभिषेक है, वो भी रोज जाता था। एक समय आया कि वो रोज सज धज के उस बाजार जाने लगा। अब आप पूछोगे, सज धज के क्यों जाने लगा वो? तो बात ये थी कि एक दिन जब वो बाजार से गुजर रहा था तो उसे एक लड़की दिखी। अभिषेक उस लड़की से अपनी नज़र हटा ही नहीं रहे थे और फिर जब कुछ देर तक नज़र नहीं हटाए तो सामने से लड़की की भी नज़र पड़ी उस लड़के पे। फिर क्या, दोनों एक दूसरे को देखते रहे। अब ये दो पल की यूं इस तरह देखा देखी में ही शहजादे को प्यार हो गया। फिर क्या, उस दिन के बाद रोज अभिषेक बाजार सज धज के जाने लगे और फिर वो इधर उधर देखे जा रहा था। तभी दूसरी ओर से एक लड़की गुजर रही थी और उस लड़के का चेहरे पे मुस्कुराहट बयां कर दी कि अभिषेक का दिल इन्हीं का इंतजार कर रहा था। वो लड़की अपने मम्मी के साथ आती थी, हाथ में थैली थी, जिसे देख के लग रहा था कि वो भी सामान लेने आई है। वो लड़का उसे बस देखे जा रहा था। कुछ देर में वो चले जाती है। ऐसे ही वो रोज बाजार आती और लड़का उसके आने से पहले वहां आ जाता और जब तक लड़की बाजार में रहती वो उसे ही देखते रहता बस। और फिर उसके जाने के बाद वो भी चला जाता। वो रोज कोशिश करता बात करने की, लेकिन वो जैसे ही बात करने जाता कि वो चल देती थी या सामने कोई आ जाता था। वो दो पल का वक्त में वो लड़का बस कोशिश करता कि कैसे वो अपने दिल की बात उस लड़की से कहे। फिर एक दिन किस्मत ने भी उसका साथ दे दिया और एक दिन वो अकेली ही बाजार आई बस। फिर क्या, वो लड़का उस लड़की के पास गया और उसका का करिश्मा देखो, दोनों एक साथ बोल पड़े कि मुझे कुछ कहना है। क्या पल था वो। फिर क्या, लड़का डर गया। उसे लगा कहीं इसे बुरा न लग गया हो कि मैं इसे रोज यहाँ देखता रहता हूँ या कोई और बात। वो डर के उस लड़की के तरफ देखा और धीमी आवाज में उसे कहा, बोलो क्या हुआ। लड़की फिर कहती है, तुम बोलो कि क्या कहना है। लड़का डर रहा था कुछ कहने से अब, और उसने पहले उसे ही कह दिया कि तुम बोलो पहले। फिर अचानक से दोनों एक ही साथ अपनी अपनी दिल की बातें बोल दी।
लड़का सुनते ही अपना होश ही खो दिया क्योंकि उसे कभी लगा ही नहीं था कि लड़की भी उससे प्यार करती है। कुदरत का खेल तो देखो, लड़की भी रोज इसीलिए आती थी कि वो रोज उस लड़के को देख सके। प्यार दोनों में पहले दिन के एक पल से ही हो गया था, लेकिन एक दूसरे को बताने का मौका नहीं मिल रहा था। फिर क्या, रोज यही आने लगे, एक दूसरे से मिलने लगे। कुछ समय बाद दोनों ने अपने अपने घर में बात की और दोनों ने शादी कर ली। और इस तरह से वो दोनों हमेशा के लिए साथ हो गए और खुशी खुशी रहने लगे। इससे ये पता चलता है कि प्यार करने में साल या महीना नहीं लग जाता है। प्यार तो वो खुशी है, वो एहसास है, वो विश्वास है जो एक पल में और बस एक नज़र में ही किसी को किसी से हो जाता है।